Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप लोग? अच्छे तो होंगे ना? तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, और आज का सेशन Complex Number 6 है। सारी पिछले बातों को भूल जाओ, अब नए से शुरुआत करो। मैंने आपको मैंने बेसिक से स्टार्ट किया है, क्या क्या किया है मैंने आपके कॉम्प्लेक्स नंबर को पूरे जीरो से। आज पार्ट नंबर 6 है, पार्ट नंबर 6 है, जेई लेवल तक सारे कॉन्सेप्ट बताऊंगा, ठीक है। टेंशन ना लो, चाहे आप NDA, airforce, class 11 12, navy, coast किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो, ध्यान से देखना इसको, ऑल एग्जाम ओरिएंटेड है, ठीक है ना। सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लूँगा सब चीज़ का, ठीक है। और एक और बात, सारे देख लेना। और मैंने एक सेशन स्टार्ट किया था आपका सर्कल से, तो सर्कल का पार्ट नंबर 1 पूरे बेसिक के साथ स्टार्ट किया था, और आज कॉम्प्लेक्स नंबर का पार्ट 6 आर चल रहा है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, और आज पढ़ेंगे हम प्रॉपर्टी ऑफ आर्गूमेंट। आर्गूमेंट की क्या प्रॉपर्टी है, तो देखो, देखो ये भी लगभग सेम ही है, मगर इसके कुछ कुछ प्रॉपर्टी अलग होते हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए मैं कुछ भी नहीं छोड़ रहा हूँ। प्रॉपर्टी ऑफ मॉडुलस बताया, उसके बाद मॉडुलस ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर बताया, argument ability of complex number बताया, प्रिंसिपल वैल्यू ऑफ आर्गूमेंट बताया, कुछ भी नहीं छोड़ रहा हूँ। प्रॉपर्टी ऑफ कंजुगेट भी बताया हूँ, ठीक है ना। अब बात करते हैं प्रॉपर्टी ऑफ आर्गूमेंट। देखो, let Z, Z one, Z two be the complex number. कौन सा नंबर है? कॉम्प्लेक्स नंबर है, ठीक है। तो देखो आर्गुमेंट जेड इक्वल होगा, किसके इक्वल होगा भैया? मॉड उस पर लगाया कंजुगेट, तो क्या होगा? माइनस आर्गुमेंट जेड के बराबर होगा। क्या? माइनस आर्गुमेंट जेड के बराबर होगा। दूसरा प्रॉपर्टी क्या बोलता है आपका? Argument Z one Z two क्या हो जाएगा आपका? Argument Z one plus argument Z two. Third property क्या बोलता है, ध्यान से देखना। थर्ड प्रॉपर्टी अगर लिख दिया जाए आपको argument Z one Z two का कंजुगेट, तो आपका क्या हो जाएगा? Argument Z one minus argument Z two, ठीक है। समझ में आ रहा है ना? समझ में आना चाहिए। यहाँ तक कोई तकलीफ नहीं, तकलीफ सारे कॉन्सेप्ट है ये। आर्गुमेंट जेड का कंजुगेट जैसे ही लगेगा जेड टू पे, तो क्या हो जाएगा? Argument Z one minus argument Z two, ठीक है। टेंशन ना लो, सब एक एक चीज कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अब फोर्थ नंबर, अगर आपका आर्गुमेंट जेड के पावर एन है, आर्गुमेंट जेड के पावर एन है तो क्या हो जाएगा, एन आर्गुमेंट जेड। अगर वहीं पे, वहीं पे दे दिया जाए आर्गुमेंट जेड वन बटा Z two, argument Z one बटा जेड टू दे दिया जाए क्या, आर्गुमेंट जेड वन बटा जेड टू, तो क्या हो जाएगा, argument Z one minus argument Z two, क्या हो जाएगा, argument Z one minus argument Z two. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब देखो six number most important concept, exam में पूछा जाएगा, सीधा सीधा ध्यान रखना इसको, और एयरफोर्स नेवी वाले ध्यान रखना, ध्यान रखना भाई। देखो जेड का, जेड का क्या कंजुगेट कर दिया तो क्या हो जाएगा, two argument, two argument Z हो जाएगा, क्या, टू आर्गुमेंट जेड हो जाएगा। ठीक है, अब अगली प्रॉपर्टी क्या है, अगला प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछे, अगर आपसे पूछे, अगर आपसे पूछे Z one plus Z two का स्क्वायर, तो क्या लिखोगे, जेड वन का स्क्वायर प्लस जेड टू का square plus two Z one Z two cos theta one minus theta two. ठीक है, एंड अगर आपको, अगर आपको, अगर आपको Z one minus Z two का स्क्वायर बोले तो क्या लिखोगे, जेड वन का स्क्वायर प्लस जेड टू का square minus two Z one Z two cos theta one minus theta two. ठीक है, theta one minus theta two. और अगर पूछे where theta is equal to क्या होगा, theta one is equal to क्या होगा, तो क्या बोलोगे, आर्गुमेंट जेड वन। क्या बोलोगे, argument Z one. Theta is equal to क्या होगा, आर्गुमेंट जेड वन। अगर एंड थीटा टू की बात करें तो क्या हो जाएगा, आर्गुमेंट जेड टू। क्या होगा, आर्गुमेंट जेड टू। ठीक है, तो यही चीज़ ध्यान में रखो आप कि आपको देखो Z one plus Z one का स्क्वायर कर देगा और इसका प्रॉपर्टी होता है आर्गुमेंट का, क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का स्क्वायर पर तोड़ेंगे और लास्ट में लेंगे cos theta one minus theta two. और थीटा वन आपका आर्गुमेंट जेड वन है और थीटा टू आपका आर्गुमेंट जेड टू है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना, आर्गुमेंट के केस में ऐसे ही होता है, इसको नोट डाउन कर लो। पेपर में जब प्रॉपर्टी सीधा सीधा क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, तो फिर छोड़ के आओगे एग्जाम में, ठीक है, एग्जाम में छोड़ के आओगे बोलोगे पेपर टफ है, ठीक है, एग्जाम में छोड़ के आओगे और बोलोगे पेपर टफ है। अब अगली बात करते हैं। अब देखो एक और प्रॉपर्टी देखो क्या है आपका, बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है आपका। बोल रहा है क्या, एट नंबर, एट नंबर क्या बोल रहा है आपका, Z one plus Z two is equal to क्या हो जाएगा आपका, Z one minus Z two. क्या होगा, Z one minus Z two होगा। कैसे होगा, argument Z one minus argument Z two is equal to क्या होता है, पाई बाई टू होता है। ध्यान रखना कब होगा, जब आपका argument Z one minus Z two क्या होगा, पाई बाई टू होगा, तभी आपका Z one plus Z two का मॉड क्या हो जाएगा, Z one minus Z two का मॉड के बराबर। अब ninth number concept, ninth number concept क्या बोल रहा है आपका, अब देखो ध्यान से रखना, दोनों प्रॉपर्टी बहुत ही सिंपल और बेसिक है, मगर दोनों थोड़े थोड़े में दोनों का लोचा है, ठीक है ना। Z one plus Z two का बराबर कब होगा, Z one plus Z two, Z two का बराबर कब होगा, अलग अलग, जब आर्गुमेंट जेड वन इक्वल होगा, जब आपका आर्गुमेंट जेड वन इक्वल होगा किसके, आर्गुमेंट जेड टू के। आर्गुमेंट जेड वन इक्वल होगा किसके, आर्गुमेंट जेड के, तभी आपका हो पाएगा पॉसिबल, वरना नहीं होगा। आपका Z one plus Z two equal किसके, Z one minus Z two के, तब होगा जब आर्गुमेंट जेड वन और minus argument Z two is equal to pi by two होगा। मगर in the case of ninth property, अगर आप Z one plus Z two को मॉड का अगर Z one plus Z two लिखते हो कब होगा, argument Z one is equal to argument Z two, ये चीज़ ध्यान रख लो, नोट डाउन करो इतना। एक और प्रॉपर्टी बता बचा है, देख लेता हूँ उसको, तो इसको नोट डाउन कर लो, इसको तब तक नोट डाउन कर लो, इसको जल्दी से नोट डाउन करो, उसके बाद अगले प्रॉपर्टी पे चलते हैं। देखो प्रॉपर्टी नंबर दस क्या बोलता है, if argument of zero is not defined. देखो इंपॉर्टेंट है, argument, argument of zero, argument of zero is not defined, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना। आर्गुमेंट ऑफ जीरो क्या है, नॉट डिफाइंड है, याद रखना। और argument, if argument z is equal to zero then z is real. If argument z is equal to zero then z is real. Z क्या होगा आपका, रियल होगा। Z क्या होगा आपका, रियल होगा। सारे प्रॉपर्टी मैंने लिखवा दिए। अब Squre Root of a Complex Number, उसके Tricks मैंने बताए थे और इसके फॉर्मूला कैसे यूज किए जाते हैं, उसको कैसे करना है वो भी देखो, ठीक है ना, वो भी देखो। और दोनों दिखाता हूँ, टेंशन ना लो, दोनों दिखाता हूँ। इसके फॉर्मूले भी नहीं छूटने चाहिए। एग्जाम में मान लीजिए फॉर्मूला आपसे पूछे तो फॉर्मूला से, जिस बच्चे को फॉर्मूला बहुत ही पसंद है कि फॉर्मूला से करेंगे गुरुजी, Tricks से नहीं करेंगे तो फॉर्मूला से कर लेंगे। जिस बच्चे को पसंद है कि हम Tricks से करेंगे उनको Tricks बता देंगे। Tricks भी बता चुका हूँ लेकिन फिर से रिपीट कर दूंगा। चलो नोट डाउन करो जल्दी से, नोट डाउन कर लो जल्दी से उसको। चलते हैं Squre Root of a Complex Number पे। किस पे? Squre Root of a Complex Number पे। इधर का लिख लिए होगे शायद, हमको लगता है। Squre Root of a Complex Number heading डालो। Squre Root of a Complex Number की बात करते हैं तो जल्दी से उसको नोट डाउन करो, फिर बात करते हैं Squre Root of a Complex Number. चलो देखो, पहले देखो let a plus I B, इसी को क्या बोलते हैं हम, Complex Number बोलते हैं। Complex Number बोलते हैं, क्या बोलते हैं, Complex Number, ठीक है, ठीक है। अब ध्यान से देखो, सच that Root under A plus I B, अगर root under A plus I B को लिख सकते हैं हम x plus I Y, where, where x and y are the real numbers, where x and y are the, x and y are the real number, x and y are the real number, x and y are the real number, x and y are the real number लिख लिए। If b is positive then, if b is positive, positive then, देखो ध्यान से, आपका a plus I B be the complex number such that a plus I B root under का x plus I Y where x and y are the real number and b is the positive. अगर b आपका पॉजिटिव होगा तो क्या होगा, देखो देखो अब ध्यान से देखते रहना, बहुत ही सिंपल है। देखो root under A plus I B, ऐसे क्वेश्चन को मैंने करवाने की की है। फॉर्मूला देख लो भाई, जिस बच्चे को फॉर्मूला से बहुत मोहब्बत है वो जानते हैं कि मैं फॉर्मूला से ही करूँगा गुरुजी। तो देखो one by two A square plus B square plus A, A square plus B square plus A, उसके बाद देखो plus I one by two root under A square plus B square minus A, यही आपका फॉर्मूला है। ये फॉर्मूला देख के तो मुझे चक्कर आ रहा है, आपको तो कैसे नहीं आएगा। अगर आपका बी निगेटिव होगा, इफ दो केस बनता है, ये फर्स्ट केस है, केस फर्स्ट जब आपका बी पॉजिटिव होगा, if B is negative, if B is negative case second, तो क्या हो जाएगा आपका, ट्रेन को जाने दो तब तक मैं लिखता हूँ उसको समझाऊँगा, ठीक है।
देखो यही फॉर्मूला है, <laughs> देखो यही फॉर्मूला है। आपको Squre Root of a Complex Number बोलेगा और root under A plus I भी बोलेगा तो क्या लिखोगे पता है, plus minus one by two root under, फिर root under A square plus B square plus A plus I one by two root under A square plus B square minus A, ऐसे लिखोगे, सेम टू सेम ऐसे लिखोगे। आपका केस अगर बी निगेटिव होगा बी पॉजिटिव होगा, दोनों का सिर्फ यहाँ पे प्लस माइनस में चेंज आएगा, बाकी कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला आपको याद करना होगा। मगर जिस जो बच्चे बोलते हैं गुरुजी हमें फॉर्मूला याद नहीं करना है, हम हैं देखो अगर क्वेश्चन में प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन ही करवाता हूँ, ठीक है ना, वही करवा के एग्जाम्पल करके आपको समझाता हूँ। देखो अगर आपका क्वेश्चन दे दिया जाए, अगर आपका क्वेश्चन दे दिया जाए Squre Root, Squre Root निकालने के लिए क्या, Squre Root, Squre Root निकालने के लिए सेम, और आपको फॉर्मूला नहीं लगाना है, आपको फॉर्मूला नहीं लगाना है, बोलना है कि Squre Root हमें फाइंड करना है। कहाँ चला गया भैया, यहाँ पे है, देखो थ्री प्लस फोर आई। देखो सबसे पहले फोर आई को इधर लिखो, काम वही कर रहा हूँ लेकिन ध्यान से, काम वही कर रहा हूँ, Squre Root चढ़ा दो इस पे, ठीक है ना, काम वही कर रहा हूँ लेकिन ध्यान से, इसको टू से डिवाइड कर दिया, क्या बचा, टू आई बचा, बचा टू आई बचेगा गुरुजी। टू आई को कैसे लिख सकते हो तीन बनाने के लिए, टू आई को कैसे लिख सकते हो तीन बनाने के लिए, तो गुरुजी हम लिखेंगे दो और एक यहाँ पर आई लिख देंगे, वन आई लिख देंगे। तो देखो तो ऐड करके, दोनों ऐड करके तीन हो रहा है, हो रहा है गुरुजी, तीन तो हो रहा है, तीन हो रहा है। पहले दो एक दो प्लस वन को ऐड करो, क्या तीन हो रहा है? हाँ गुरुजी तीन हो रहा है। उसके बाद ऐड हो रहा है, मतलब तीन, ये वाला तीन बन रहा है, तो यहाँ पे आई लिख दो उसके बाद, और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, टू प्लस आई, वन आई लिखो चाहे आई, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। और जिस बच्चे को नहीं समझ में आया होगा, जिस बच्चे को नहीं समझ में आया मेरे भाई याद रखना मेरे बंधु, पिछले लेक्चर में मैंने इसके Tricks बता चुका हूँ, ये रिपीट कर रहा हूँ। रिपीट मतलब आपको इस फॉर्मूले की वजह से मैं इसको सॉल्व करवा रहा हूँ, नहीं तो इससे पहले मैं इसको बता चुका हूँ, ठीक है ना। याद रखना इस चीज़ को, इस चीज़ को याद रख लो। इसको मैं पहले भी बता चुका हूँ, मगर ये इस फॉर्मूले को कुछ बच्चे ने बोला सर रिपीट कर दीजिए, इसलिए मैं इसको रिपीट भी कर रहा हूँ, ठीक है ना। अब देखो अब देखो आगे हम पढ़ेंगे cube root of unity, cube root of unity and properties of a cube root of unity, उसके बाद यूलर्स और Eulerians form of complex number, De Moivre's theorem, उसके बाद एंथ रूट ऑफ यूनिटी पढ़ेंगे, उसके बाद geometrical application of complex number, ये करते हुए उसके बाद आपका लेक्चर खत्म हो जाएगा। मतलब दो क्लास और लगेंगे कॉन्सेप्ट में, उसके बाद आपका करूंगा क्या, उसके बाद आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ठोकवाऊंगा, एक एक कॉन्सेप्ट, टेंशन ना लो, कॉन्सेप्ट वही जो पेपर में सीधा ठोकवा दे। ये एनडीए में पूछा गया क्वेश्चन है, एनडीए 2015 में, एनडीए 2015 में पूछा गया, ठीक है ना। इसलिए ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का, अगर हम हैं तो क्या गम है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। अगर चैनल पे नया हो लाइक सब्सक्राइब और शेयर बिल्कुल ठोक देना, ठोकना ही है। और फिर कमेंट्स में बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ऐसे ऐसे तहलका ट्रिक्स और प्रॉपर्टी आपको कैसे लग रहा है वो कमेंट्स में बताना। फिर, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।